ओम। आदरणीय मित्रों, श्री अवतार का बोध हो, श्री माता धरती का बोध हो। आज आया है प्रश्न कि लोग रहते हैं तनाव में, tension में, depression में। वर्तमान जीवन में भागदौड़ हो गया है बहुत अधिक, और इस वजह से लोग मानसिक रोगों के शिकार हो रहे हैं। और यदि हमारा मास्टर ही रहेगा बीमार, ब्रेन, मन, तो फिर शरीर भी कहाँ स्वस्थ रह पाएगा। और यही वजह है कि आज रोग काफी ज्यादा बढ़ रहे हैं। इसकी बहुत बड़ी है वजह तनाव, tension. तो tension को हम कैसे दूर कर सकते हैं, अपने तनाव को कैसे घटा सकते हैं, क्या करें हम? और यही सवाल मैंने श्री भगवान से भी किए थे एक बार। तो वो श्री भगवान ने जो बताया वह मैं आपके सामने रख रहा हूं। जो इस वीडियो को लास्ट तक देखे, भगवान उस पर दया करना। श्री भगवान ने कहा, सखे, मैंने तुमको बताया था ना कि सबसे अच्छी जो चीज है depression, तनाव, शारीरिक मानसिक रोगों को दूर करने की, वो है नाचना, नृत्य करना। लेकिन आज मैं तुम्हें एक दूसरी चीज बता रहा हूं। नाचने का ही यह छोटा भाई है। यह क्या है? यह है हंसना। यह नाचने का छोटा भाई है। तो मित्रों, आप हंसना सीखें, रोज हंसें। यदि आप थोड़ी देर हंसेंगे रोज तो निश्चित मानिए कि तनाव, depression, शारीरिक मानसिक रोग वे घटेंगे, निश्चित घटेंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा और आप ज्यादा अपने लाइफ में में सफल होंगे। आज देखते हैं हंसी हो गई है लोगों की कि बहुत ही कम, भाग दौड़, हमेशा तनाव, ये करना है वो करना है, ऐसा वैसा। लेकिन यार थोड़ी देर अपने लिए समय निकालो, थोड़ी देर हंसो, ज्यादा नहीं, दो चार मिनट ही सही, पांच मिनट ही सही, लेकिन हंसो। लेकिन अब आता है प्रश्न, हंसे कैसे हम? हाँ, हंसे हम कैसे? भैया हंसने वाली बात रहे कोई तब तो हंसेंगे, हैं? लेकिन नहीं, मैं यह कह रहा हूं कि बिना बात का हंसो, ठीक है, रूम बंद लेना करके। हाँ, अब बस आप हंसने की तो एक्टिंग ही कर लो, आप हंसो, अंदर के विकार को निकालो, रेचन क्रिया करो माइंड का, और जानबूझकर हंसो। और यदि अकेले आपको हंसी नहीं आए, आप दो चार लोगों के साथ हंस लो, दोस्तों के साथ हंस लो, अपने घर वालों के साथ हंस लो, लेकिन बहाना जरूर ढूंढो रोज, दो चार मिनट, पांच मिनट सही, दस मिनट सही, रोज हंसना है और जोर से हंसना है, दिल खोल कर हंसना है, पूरी ताकत से हंसना है। और देखो, आप मेरा यह वीडियो देख लिया करना, देखना हंसी आ जाएगी, आ जाएगी भाई, आ जाएगी हंसी। हाँ। अरे भैया हंसो, कुछ भी करो और हंसो। हंसो, नहीं आ रही हंसी, नहीं आ रही है। नहीं आई। हम्म हम्म अरे हैं, अपने अंदर का सब निकाल दो, सब बाहर।
हाँ, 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 हंसना है, हंसो। और मित्रों, आप हंसिए, कोई भी बहाना बनाकर थोड़ी देर दिल खोल कर हंसो और अंट संट ही बक डालो, ठीक है? कुछ मत सोचना, थोड़ी देर रेचन होने दो, ठीक है? और देखो इसका इफेक्ट, इसका इफेक्ट देखो, एक दो हफ्ते में ही आपको इसमें आनंद और अधिक मिलेगा। बहुत लाभ है अपने शरीर को और माइंड को भी। यह भगवान का आदेश है। धन्यवाद।